हेलो दोस्तों, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंटरडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम दो बेहतरीन स्टॉक लेकर आए हैं कल के लिए, जिनमें प्रॉपर टारगेट और प्रॉपर एसएल भी अपडेट करने वाले हैं। तो उससे पहले बाजार को देख लेते हैं। तो बाजार की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों काफ़ी अच्छा Nifty में परफॉर्मेंस देखने को मिला आज, ठीक है। Nifty नेक्स्ट फिफ्टी की मैं बात करता हूँ, उसमें भी बहुत शानदार करीबन सवा दो परसेंट के समथिंग का। मिड कैप की अगर मैं बात करता हूँ, मिड कैप में भी लगभग पौने तीन परसेंट के आसपास की तेजी। Bank Nifty में भी बहुत शानदार आज तेजी देखने को मिली। ओवरऑल अगर देखें तो मार्केट का जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा देखने को मिला है। अब मार्च जैसे ही ख़त्म होगा देन उसके साथ हमें ऐसे ही परफॉर्मेंस आगे भी देखने को ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो अब हम चलते हैं हमारे फर्स्ट स्टॉक के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो फर्स्ट स्टॉक उसका नाम है बीपीसीएल। बीपीसीएल की अगर मैं बात करता हूँ ना दोस्तों, तो लास्ट कुछ टाइम से वो यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा था, आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर कुछ कंसोलिडेट करने के साथ यहाँ पर रिजेक्शन बनाया, रिजेक्शन बनाया, मतलब ये जो पाँच सौ नब्बे रुपये के समथिंग का जो लेवल था ना वो ब्रेक नहीं कर पा रहा था, आप देख सकते हैं, ठीक है। फॉल आया तो सपोर्ट लिया, फॉल आया और इसी रेंज में करीबन दो दिन उसने फिर समय बिताया, मतलब पाँच सौ साठ के समथिंग इसने फिर समय बिताया। अब एक बार फिर से दोस्तों वो इसी रेंज में चले गया है, मतलब अभी आप देखेंगे तो कुछ दो दिन उसने यहाँ पर बिताए, फिर एक दो तीन और लगभग चार से पाँच दिन हो चुके हैं पाँच सौ नब्बे से लेके पाँच सौ साठ के बीच में वो बिताता था, ठीक है। एक बार फिर से हमें पाँच सौ साठ का सपोर्ट लेते देखने को मिला, ठीक है। लेकिन अभी आज भी दोस्तों क्या हुआ कि वो पाँच सौ नब्बे रुपये के लेवल को दोस्तों क्या ब्रेकआउट नहीं दे पाए। क्या कल दे पाएगा या नहीं? कल अगर दे पाता है तो एक नेक्स्ट रेंज में आएगा, मतलब ये वाली रेंज में आएगा। तो ये वाली रेंज में आने के साथ भी दोस्तों एक क्रूशियल लेवल आ जाएगा। आ, हम बोल सकते हैं कि एक साइकोलॉजी नंबर छः सौ रुपये का, ठीक है। अगर छः सौ रुपये के लेवल को अगर ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली बीपीसीएल का जो स्टॉक है हमें कंफर्ट जोन में जाते देखने को मिलेगा, जो हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होगा। और न्यूज़ भी काफ़ी अच्छी हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है, तो इसीलिए स्टॉक हमें कंफर्ट जोन में देखने को मिल रहा है। इसके लिए हम स्टॉक में बाय करके चलेंगे। तो हमें पोजीशन बनाना है फाइव नाइन्टी फाइव से, ठीक है। हमारा पहला टारगेट रखेंगे हम सिक्स हंड्रेड का, ठीक है। छोटा टारगेट लेके चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और सेकंड टारगेट हम समथिंग यहाँ पर लेके चलेंगे दोस्तों सिक्स जीरो फाइव का, ठीक है। ये हमारा टारगेट है। और फाइव नाइन्टी का एस एल भी लेके चलेंगे। तो हमारा जब फर्स्ट टारगेट अचीव हो जाएगा ना, तो हमारा जो ये एस एल है ये हमारी कॉस्ट पर आ जाना चाहिए, ठीक है। इस हिसाब से हम बीपीसीएल में पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए एक और अपडेट देना चाहूँगा दोस्तों, वो अपडेट है हमारा Profit Guru F and call का Telegram channel, जहां पर डेली बेसिस पे ऐसे लेवल्स ऐसे चार्ट अपडेट किए जाते हैं। आज भी Bank Nifty का पंद्रह मिनट का चार्ट अपडेट किया, यहां पर बता दिया कि छियालीस हज़ार आठ सौ का लेवल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ऊपर की साइड में छियालीस हज़ार चार सौ का नीचे के लिए सपोर्ट है, ठीक है। जैसे ही दोस्तों हमें छियालीस आठ सौ का लेवल टूटते दिखा, वैसे हमने कॉल साइड में काम किया, लगभग पचास से साठ पॉइंट का टारगेट था वो अचीव किया दोस्तों, बहुत ही शानदार तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। और हमें लगभग छियालीस हज़ार आठ सौ के लेवल से लगभग वन एटी सिक्स पॉइंट का दोस्तों हमें ब्रेकआउट देखने को मिला।
ठीक है, तो डेली बेसिस पे ऐसी हेल्प आप लोगों की की जाती है दोस्तों, जिससे आप सीख सको, समझ सको, जो मार्केट का डायरेक्शन है वो जान सको। ठीक है, तो इसके लिए हम हमारे TELEGRAM channel पे आपको सारी चीज़ें अपडेट करते हैं, तो TELEGRAM channel को ज्वाइन कर लो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिल्कुल भी देरी मत करो दोस्तों, सीखने को समझने को मिल रहा है फ्री में। ठीक है, ये कोई भी नहीं आप लोगों को बताने वाला है, तो ज्वाइन फटाफट से करो TELEGRAM channel को। ठीक है, चलिए सेकेंड स्टॉक को देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड स्टॉक हमारा है मुथूट फाइनेंस का। मुथूट फाइनेंस की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों, आप देख सकते हैं लास्ट कुछ दिनों से ये स्टॉक भी काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट कर रहा था, यहाँ से लेकर दोस्तों यहाँ तक। ठीक है, ये जोन थी दोस्तों लगभग 1350 से 1325 की। ठीक है, 13 तारीख, 14 तारीख, 15 तारीख, 18, 19 और 20। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं आज एक काफ़ी बड़ा गैप अप ओपनिंग लिया। गैप अप ओपनिंग के साथ ये जो 1375 वाली रेंज थी उसको भी उसने नहीं देखा, सीधा ब्रेक किया। ब्रेक करने के साथ ही कंटिन्यूसली दोस्तों ऊपर गया। बस एक साइकोलॉजी जो हमारा नंबर था 1400 का, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उस पर उसने क्या किया दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा समय बिताया, काफ़ी ज़्यादा उसने यहाँ पर समय बिताया। ठीक है, बायर को अट्रैक्ट किया, करीबन दो बार वहाँ से सेलिंग प्रेशर भी आया, आप देख सकते हैं। ठीक है, एक दो रेड कैंडल भी दिख रही है और एक कैंडल है 15 मिनट की, तो आप खुद समझ सकते हो कि उसने चौदह सौ रुपये के लेवल पे कितना समय बिताया। सेलिंग प्रेशर भी आया, लेकिन बायर ने फिर कंट्रोल किया और फिर अच्छी तरीके से ऊपर ले गए, जो हमारे लिए एक पॉजिटिव साइन देखने को मिल रहा है। तो इसी हिसाब से हम स्टॉक को बाय करके चलेंगे, ट्रेंड को फॉलो करेंगे। ठीक है, तो अगर कल मुथूट फाइनेंस हमें दोस्तों 1440 पे मिलता है तो यहाँ से पोजीशन बनाएंगे। ठीक है, 1450 का पहला टारगेट और 1460 का दूसरा टारगेट लेके चलेंगे। ठीक है, और लगभग 1430 के समथिंग हम एसएल लेके चलेंगे। तो हमारा जब फर्स्ट टारगेट अचीव हो जाएगा ना, तो हमारा जो एसएल है वो कॉस्ट पर आ जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों स्टॉक है, दोनों पे हमने हमारा एनालिसिस अपडेट किया, हमारे लेवल आपको अपडेट कर दिया। आप भी थोड़ा सा अपना एनालिसिस जरूर लगाइएगा। देन उसके साथ कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, प्रॉपर आपकी कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा। और TELEGRAM channel को ज्वाइन करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार के बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। तो थैंक यू दोस्तों।